तो भाई यो आज सामने करिए भॉकाल का दूसरा नाम फॉर्चुनल लेजंडर का 2023 मोडल एंड इस वीडियो में इसी कार का कम्पलीट डीटेल रिव्यू करेंगे कार के क्या लुक रहने वाले हैं एंड कार के अंदरे में क्या क्या फीचर मिल जाते हैं सबसे पहले काईसम कर लेता हुआ हुआomas सकते हैं और इस कार पर वेटिंग पीरियड भी कुछ खास जाता नहीं है और यह कार सिर्फ हमें आटोमेटिक के साथ ही एवलेबल देखने को मिलती है मैनुल के आप्शन हमें इसके लोवर वाले मॉडल में देखने को मिलेंगे सो गाइस अभी बात कर लेता हूं और ओर वाल कार के एक्स्टीरियर लुक के बारे में फ्रंट से देखेंगे तो बाइस का कुछ फेश या कुछ इस टाइप का आने वाला है लेक्स इंस्पायर्ड है कम्प्लीटली एंड यहां पर कम्प्लीटली LED का सेटप देखने को मिलता है LED DRLs, LED Projector Headlamp मिल जाते हैं यहां पर Coordinary Lamp का function भी दिया गया है बाकि नीचे की साइड हमें fog lamp मिल जाते हैं और floating indicators भी मिल जाते हैं जो की DRL का भी काम करते हैं और front parking sensors मिल जाते हैं बड़ा सा Toyota का logo एंड श्रीकरी की camera की placing यहां पर नहीं दी गई है जो की GR model में ही आती है ग्रिल आप देख सकते हैं completely आपर piano black की finishing दी गई है और कार लुप के मामिले में जबर दस्ते हैं काफी जादा एंड रोड प्रेसेंस तो बाइस की भोकाल आती है एकदम जब रोड पर चलती है तो लोग आफकोर्स इस कार को मूड के देखते हैं यह लेजेंडर वाला model को ज़्यादा ही अट्रक्टिव लगता है नीचे की साइड इस सिल्वर कलर की स्किट प्लेट दी गई है और नीचे की साइड भी यह स्प्लेश प्रूफ इंजन गाड दिया गया है प्रॉपर जिसकी बदर से चुहें अगरा नहीं बढ़ेंगे और बारिश के टाइम पर अट्रक्टिव बनाती है बाकि यह डूल टोन कलर की थीम के साथ आती है ब्लैक और वाइट जो कि अलगी लगता है रोट पर जब चलती है साइड से देखते हैं यहाँ पर क्रोम की फिनिशिंग देखने को मिल जाती है क्रोम डोर हैंडल मिल जाते हैं और वी हम पर हमें इं पर जब लगती है और वीजे की साइड यह डिया रल की फलेसिंग देखने को मिल जाती है एड़ फ्लोटिंग इंडिगेटर मिल जाते हैं जो कि कंप्लीटि ए लडी में ही दिये गए हैं यहाँ पर बस हैलोजन में रिवर्स पार्किंग लेंप मिल जाते हैं बाकि सभी कु मतलब ऐसा लगता है मैंट कलर की कम्प्लीट प्रॉपर रूफ ही ऐसी है एद ये प्यानो ब्लैक कलर की फिनिशिंग के साथ ही शार्ट फिन एंटिना मिल जाता है वाइपर वाशर और डिफॉगर जाता है सभी टाइप के आपशन मिल जाते है हाई मांटेड इस टॉप लैंप बागी ओवर ओर लुक तो इसका है ही ही उज काफी एद ये इदर की साइट से फ्रंट से ही क्रोम की फिनिशिंग की गई है एद ये 4x4 वाला मॉडल है तो इसलिए सिग्मा 4 की बैजिंग दी गई है भाई क्या लगती है ये बैजिंग मतलब सिग्मा अलफा सभी कुछ है ये गार अब एकस्टीर के बारे में तो बहुत हो गया अब इसकी इंटीर के बारे में बात करेंगे ये है इसकी चाबी लॉक अन्लोग औव टेक्से का बटन फॉर्चिंह की बैजिंग टोयटा की बैजिंग एंड स्मार्ट की है काफी बागे अभी इसके इंटेर में चलके देखते हैं क्या इंटेर है इसका एंड क्रोम दोर हैंडल मिल जाते हैं रिक्वेस्स चंशर के साथ अड सबसे पहले डोर पर देखेंगे तो ये ब्रावन जाए किलर की फिनिशिंग के साथ पर ट्विटर भी दिया गया है बागे निच्छे की साइड ये स्टैप प्लेट दी गई है टोयटा की बैजिंग एंड इसके उपर आप पैर रखके एजी ली अंदर जा सकते हैं और भाई यहाँ पर इंजन पुष स्टार्ट स्टॉप बटन को ओन कर लेंगे और गेट को कर लेंगे बंद और सबसे पहले इसमें एक इंट्रस्टिंग चीज दिखाता हूँ आपको भाई ये देखो जब इसका इंस्ट्रूमेंट प्लस्टर ओन होता है तो यहाँ पर फॉर्चुनर बनी वियाती है प्रॉपर बट अगर यह कंप्लीटल में होता पूरी एक लाइन सी बनी होती है तो जादा बैटर लगता बट अभी के लिए एनलोग वाले एक ठीक है अपना काम चला देंगे और बीच वाली M.I.D. में इनफ इनफ इंफर्मेशन शो हो जाती है ब्लुटूथ कनेक्टिविटी एंड टायर की पोजिशन की इदर की साइड है यह काफि जद इंपोटेंट है बड़ी-बड़ी कार अब क्योंकि यह आती है तो इसलिए बाई यह ब्लुटूथ कर रहा है यहां पर आजाते है इसमें इंजन टैपरेचर गेज दिखा रहा है एंड फ्यूल गेज यहां पर हैंड इसमीड दोस्टों की मैक्सिम्स पीड के साथ निखा रहा है और बीच वाली M.I.D. को आप इ cruise control के button यहाँ पर नीचे की side दिये कये हैं बाकि कारों में उपर की side होते हैं तो मुझे भी लगा ऊपर की side होते हैं पकी steering wheel mount सबी control मिल जाते है call button receive के बटन mode को यहां से change करते है paddle shifter मिल जाते हैं बाई क्या वागाते है क्योंकि यह automatic है complete automatic car है तो इसमें paddle shift option मिलता है बाकि यह front AC vent है and यहां पर engine purification के बटन मिल जाते है boot access का बटन मिल जाता है park assist का बटन मिल जाता है boot को off करने वाले बटन मिल जाता है बाकि नॉर्मली जोते हैं वही है सारे function and यहां की side आते हैं तो यहां पर सबसे पहले तो इसकी को रख देते हैं यह ट्विन का फोल्टर मिल जाते हैं ओपनिंग काफी लेक्शेरी है इसकी और ऑटमेटिक ट्रांश्मिशन में ना कंपनी काफी जाता अपने डिजाइन को एड़ करती है यहां पर यह इको मोड नॉर्मल मोड और स्पोर्ट मोड मिल जाते हैं त्री ड्राइविंग मोड यहां पर traction control और यहां पर यह differential lock का 4x4 वाले option को और लॉक करने का option मिल जाता है और यहां पर यह armrest मिल जाती है अंदर storage space मिल जाता है यहां पर यहां पर soft touching material आप देख सकते हैं leather aid completely seat upholster भी completely leather aid में मिलती है बाइट नहीं में ही गाड़ी है तो leather aid तो बनती भी है बाकि बाइब बात करो इसके infotainment screen के बारे में तो size देख लो बाइब इसका थोड़ा और ज्यादा अप्ग्रेट होना चाहिए इसको तो अगली बार जब यह car इसका next facelift या कोई से next generation model आता है तो यह चीट को completely upgraded होना चाहिए बाकि ठीक है Android और Apple CarPlay connectivity की साथ feature अभी भी मिलते हैं और काफे सारे Bluetooth connectivity, phone connectivity जैसे और भी काफे सारे feature अलड़ी मिलते हैं इस car में बाकि यह button button से setting करना पड़ता है तो थोड़ा odd लगता है और यह नीचे की side आते हैं तो भाई इसमें dual zone में automatic climate control मिल जाता है जो कि गर्मियो के time पर बहुत ही कमाल का feature है बाकि यह से control completely यहाँ पार है buttons के through का आप control कर सकते हैं यह नीचे बीच में screen सी दी गई है यहाँ पर जो देखेंगे आप ventilator seats के option भी देखने को मिल जाते हैं बाकि USB connectivity and charging socket जैसे सभी type के feature इसमें मिल जाते हैं 12 watt का charging socket मिल जाता है यह power socket बाकि नीचे की side twin cup holder की side देखेंगे तो रभाई लाइक charging pad भी मिल जाता है यहाँ पर easily आप अपने phone को रखके charge कर सकते हैं convenient feature है काफि practical feature तो हैं इस car के अंदर वैसे बाकि बाई जब आप इस car में बैठेंगे तो बाई कुछ इस type का लुक आने वाला है leatherette steering wheel मिल जाता है उपर की side यह piano black के finishing के साथ और नीचे की side silver saturn finishing के साथ बाकि यहाँ पर यह AC vent के पास में watch भी दी गई है और इन AC vent की throw भी अच्छी है और उपर की side यह automatic में IRPM मिल जाता है automatic diminishing function के साथ यह उपर की side यह sunglass holder मिल जाता है यह आपको lamp मिल जाता है completely LED में ही है उनके control यहाँ पर है and कोई भी sunroof अगरा है यहाँ पर नहीं है mic के placing वगरा सभी यहाँ पर है and lamp मिल जाता है mirror के साथ front shade में passenger side and यहाँ पर भी हमें lamp मिल जाता है mirror के साथ जो की functioning में जलता भी है and बाकि भाई इसके अंदर glove box check करेंगे तो यहाँ पर दो-दो glove box मिल जाता है soft touching material यूज किया गए यहाँ पर एक cold में है एक normal है and यहाँ पर कोई भी lamp वगरा नहीं अंदर की side यहाँ पर फॉर्चनर की भाई यह stretching वगरा देखेगा working मनला काफी भड़िया तरीक के सही की गई है interior इसका completely dark theme के साथ ही दिया गया है कोई भी beach finishing यहाँ पर नहीं है बाकी front लोग कुछ ऐसा ही है अभी rear side के बारे में ही बात करेंगे तो बाई rear passenger side के बारे में बात करेंगे तो door आगे जैसे है ambient light and fortuna की badging soft touching material speaker and paddle lamp यहाँ पर मिल जाता है door pocket वगरा सब कुछ प्रॉपर है and यहाँ पर भी step के ऊपर पैर रख के आप इसीली इन साइड हो सकते है and अभी mainly interior के side बैट के बात कर लेता हूं कि अंदर क्या क्या मिल जाता है तो यहाँ पर seat adjustable में आगे बीचे कर सकते है arm rest मिल जाती है three cup holder, twin cup holder के साथ basically mainly यहाँ पर adjustable head rest मिल जाती है डोने type c में है and यहाँ पर 5 kg का hook driver seat में यह pocket मिल जाती है AC pen उपर की side control यहाँ पर मिल जाते है complete आप यहाँ से ही climate को control कर सकते है पीचे side यह lamp मिल जाते है again LED में ही है completely बाखे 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 सेफटी में बीच वाले passenger के लिए भी proper seat पहलती गई है बाकि comfort, under thigh support and head room के मामले में काफी बढ़िया है मेरी height के according जो है completely comfort एक तम सही है बाकि अगर कोई बच्चा पीछे बैटता है तो बच्चा ही बैट पाएगा कोई बड़ा आदमी नी बैट पाएगा क्योंकि यहाँ पर ना तो head room है ना ही lag space है और ना ही under thigh support है बाकि यह boot space तो मेड़ी जाता है और उपर की साइड यह lamp मिल जाता है यह complete halogen में है और सबसे बड़ी बात पीछे की साइड बे में इस event मिल जाते हैं तो दोनों बाकि काइस पीछे के साइड मैंने बूट space चोड़ दिया था तो वो बूट access करके दिखाता हूँ इस पूट को आप तीन तरीके से open कर सकते हैं एक तो चापी से एक आगे से एंड यहाँ पर यह पर यह बटन दिया गया है एंड सबसे बड़ी अबाद भाई बूट space के अंदर जो है इनोवा क्रिष्टा के लगभगी आसपास ही मिलता है उसके अंदर थोड़ा सा जाता है पांच लिटर के आसपास जाता है इसमें 296 लिटर के आसपास बूट space जाता मिलता है इस बटन को प्रेस करके आप इसको पंद कर सकते हैं and seat के मामले में यहाँ पर आपको electrically adjustable seats मिल जाती हैं जो कि मैंने miss कर दिया था बताते हुए आपर seven way आप adjust कर सकते हैं height adjustable की बी option आपको यही मिल जाते हैं at level यही नहीं पैसेंजर साइड भी आपको मिल जाते हैं वहाँ पर भी आपको दिखाता हूँ अभी तो इधर की side आते हैं तो passenger की side भी हमें जो है तो 2.8 लिटर का turbo diesel engine मिल जाता है जो पावर जनरेट करता है 201 bhp की and भाई 500 अनम का torque इस कार को इतना ज्यादा क्वीक बना देता है कि यह कार अपने आप में काफी अच्छी performance कार है कार के अंदर vibration तो है I agree बट इस कार के अंदर की जो power है वो power to weight ratio and aerodynamics इस कार को भाई perfect बनाते हैं तो engine के मामले में तो कोई कहीं से कहीं तक इस कार कोई कुछ कहीं ही ने सकता मतलब इसके टकर में भी कोई कार ही नहीं है engine performance को लेके तो और कार में 4x4 and 4x2 आप्शन के साथ भी अवलेबल मिलती है 4x4 आप मॉडल इसका बहुत ही चादा capable है off-roading के मामले में बहुत ही बढ़िया perform करता है बाकी काईस आप मुझे कमेंट करके जरू पताएगा कि आपको फॉर्चुनल लेजेंडर कैसी लगती है and well rumors के according ये भी पता चल रहा है कि इसका new model आने बाला है बट वो कब तक आएगा अभी उसका कोई अंदाजा नहीं है अभी तो rumors के according तो ये भी पता लग रहा है कि Ford की endeavor वापस आ रही है अब्सक्राइब के लगा है